Good morning students, आज एक आपकी विशेष क्लास है, उसमें क्या देखेंगे हम लोग? इसमें देखेंगे कि चतुर्भुज समांतर होता है यदि सम्मुख कोण परस्पर बराबर होते हैं। वैसे भी ये चतुर्भुज का फीचर होता है समांतर चतुर्भुज का कि यदि दिए गए चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर हैं तो चतुर्भुज समांतर होता है। दूसरा ये भी फीचर होता है कि यदि दिए गए चतुर्भुज के सम्मुख कोण परस्पर बराबर हों तब भी चतुर्भुज समांतर होता है। लेकिन इन फीचर को आज हमें सिद्ध करके दिखाना है। जैसे कि मैं कहूँ कि दूध सफ़ेद होता है तो दूध ला के आप दिखाना है कि हाँ ये सफ़ेद कलर का है, ऐसे ईमानदारी नहीं। तो इसको आज हम सिद्ध करेंगे। चलिए, ये दिया है एक चतुर्भुज। क्या दिया है? चतुर्भुज दिया है जिसका नाम है ABCD। ये क्या है? ABCD एक चतुर्भुज दिया है। इसको सिद्ध करना है कि ये समांतर है, लेकिन इसमें दिया क्या है? इसमें ये दिया है कि इसके सम्मुख कोण परस्पर बराबर हैं, मतलब ये कोण जो है इसके बराबर है, B वाला D के बराबर है और A वाला कोण C के बराबर है। ठीक, ये दिया है। लिखिए, ज्ञात है। क्या क्या ज्ञात है? एक चतुर्भुज ABCD, ये हमें ज्ञात है, ये दिया है, एक चतुर्भुज दिया है ABCD। ठीक, आगे देखना और क्या करना है, ज्ञात करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है? इसको भी चाहे इसी पे लिख लीजिए। सिद्ध करना है, सिद्ध करना है चतुर्भुज ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, ज्ञात है हमें, एक चतुर्भुज ज्ञात है, एक चतुर्भुज हमारे पास है जो कि यहाँ दिया गया है, लेकिन इसको सिद्ध करना है कि एक समांतर चतुर्भुज है। अब क्या करेंगे, अब नीचे लिखिए उपपत्ति। यहाँ पे कोई रचना नहीं होगी, कुछ बनाना नहीं है। उपपत्ति में लिखिए कोण A equal कोण C और कोण B equal कोण D। ठीक, ये हो गया समीकरण 1 और ये हो गया समीकरण 2। क्यों हमने लिखा, कहां से लिखा? दिया है, गिवन दिया है ना भाई, दिया है कि आमने सामने के कोण जो है सम्मुख कोण बराबर है, सिद्ध करिए समांतर है, ये दिया है। ठीक, अब लिखिए, इतना हो गया ना। समीकरण 1 तथा समीकरण 2 को जोड़ने पर क्या करेंगे? समीकरण 1 तथा समीकरण 2 को जोड़ने पर जोड़िए, समीकरण 1 तथा 2 को जोड़ने पर ये इतना इधर है, वहां के बाद यहाँ करना। जब इसको जोड़ोगे तो आपको मिलेगा कोण ए धन कोण, भाई इसको इसमें जोड़ोगे उसको उसमें जोड़ोगे, है ना, <clears throat> तो क्या हो जाएगा, कोण ए धन कोण बी इक्वल कोण सी धन कोण डी। ये हो गया, ये हो गया ना। हम जानते हैं कि किसी भी चतुर्भुज यानी कि क्वाड्रेटरल का आल एंगल का जो सम होता है वो 360 होता है, मतलब चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होता है। लिखिए नीचे, चूंकि इसको हिंदी में क्या चूंकि बोलते हैं, इंग्लिश में इसको देयरफॉर बोलते हैं। देयरफॉर कोण ए मतलब angle A plus angle B plus angle C plus angle D equal 360। क्यों इसको क्यों लिखा, लिखिए चतुर्भुज के कोण है, चतुर्भुज के कोण हैं, और हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 होता है। इसमें कोई गड़बड़ नहीं है ना, सब ठीक है ना, ठीक। अच्छा ये बताइए, अगर चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 है और हम ईमानदारी से बंटवारा करें, न्याय करें दोनों पक्ष में, तो ये बताइए एक कोण कितने अंश का होगा? कमेंट करके बताना, जल्दी बताइए, एक कोण कितने अंश का होगा? एक कोण कितने अंश का होगा? देखिए सिंपल सी बात है, एक कोण 60 अंश का होगा? नहीं, अगर एक कोण 60 अंश का होगा तो कितना हो जाएगा, तब तो 240 होना चाहिए। एक कोण 90 अंश का होगा। इसको आप वीडियो पीछे करके लिख लीजिए, अगर नहीं लिख पाए तो वीडियो पीछे करके रोक करके लिख लीजिए। स्क्रीन पे टच करेंगे तो रुक जाएगा और हम आगे पीछे होते रहते हैं, दिखता है, लिख लिया करिए। चलिए अब क्या लिखेंगे, इसलिए हम इसको लिख सकते हैं कोण ए धन कोण, दोनों मतलब अलग अलग कर दीजिए बस, बाकी कुछ नहीं करना, दो दो कोण को अलग कर देना है। कोण ए धन कोण डी इक्वल कोण बी धन कोण सी इक्वल 180। बताइए कर सकते हैं कि नहीं? 180 क्यों भाई, जब चारों का योग 360 है तो दो का करेंगे तो 180 आएगा ना, मतलब इसका योग भी 180 है, इतने का भी 180 है और इतने का भी क्या है, 180 है, है ना, हो सकता है ना। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें कुछ सिद्ध करना है। चलिए इतना नोट करिए, इसको घेरिएगा मत, ये तो हम आपको दिखाने के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा ओवर राइटिंग कर देते हैं, ठीक ना। इसको लिख लिए, इतना नोट करिए। आगे क्या करेंगे, अब लिखिए, अब AD और BC रेखाओं को AB काटता है। कहाँ काटता है? AD और BC। भाई ये AD है, ये BC है, दोनों चतुर्भुज के सम्मुख भुजा हैं, समांतर भी होंगी, है ना।
तो क्या करता है, इनको AB काट रहा है। इसका मतलब ये है कि जैसे ये रेखा है, इसका नाम क्या है, AD है, इसका नाम है BC। तो इनको कौन काट रहा है, ये AB काट रहा है, और एक और काट रहा है CD, है ना। तो पहले इसी को एक आप लिख लीजिए, एक को लिखिए बस। अब AD और BC, अब AD और BC रेखाओं को AB काटता है, काटता है या काटती है, कुछ भी लिख लीजिएगा अपने बुद्धि विवेक के आधार पर, ठीक। फिर क्या करेंगे, और इसमें एक कंडीशन भी है, वो कंडीशन क्या है कि ये एक ही ओर के अंतःकोणों का योगफल जो है 180 अंश है। ए और बी आप 180 कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? कर सकते हो ना। इसको समीकरण नंबर कौन सा बन जाएगा, एक मिनट रुकिएगा, 1 2 तक वहां बना था ना, 3 बन जाएगा। नहीं समझ में आया भाई? सिंपल सी बात है, एक ही ओर के अगर अंतःकोण है किसी भी चतुर्भुज में तो उनको योग कितना होता है, 180 होता है। लिखिए ए बी काटता है और कोण ए धन कोण बी इक्वल 180 अंश, ये समीकरण 3 हो गया। समीकरण 2 अभी यही बना था ना, कितना था समीकरण 2 बना था, कोण बी बराबर कोण सी बना था ना। अब क्या होगा, कोण ए कोण बी अगर 180 अंश है तो कोण ये दोनों कितना है, 180 है, तो AD समांतर हो जाएगा BC के, AD समांतर BC। भाई सिंपल सी बात है, AD क्या है, समांतर है BC के, बताइए है कि नहीं, है ना। करना क्या था, जाना कहाँ था? करना था कि <clears throat> एक चतुर्भुज समांतर होता है यदि उसके सम्मुख कोण परस्पर बराबर होते हैं। तो हमने सम्मुख कोण बराबर होते हैं से शुरू किया था और लास्ट में सम्मुख भुजाओं को समांतर करके दिखा दिया, है ना। अगर किसी चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं परस्पर समांतर होती हैं तो वो चतुर्भुज समांतर होता है, ये सिद्ध हो गया। AD समांतर हो गई BC के। बात समझ में आई ना? क्यों समांतर हो गई? क्योंकि आपने देखा कोण ए और कोण डी 180 है, कोण बी कोण सी 180 180, और AD और BC रेखाओं को AB काट रहा था, AD और BC रेखाओं को ये AB काट रहा था। अगर ऐसा होता है तो हम कोण ए और कोण बी दोनों जोड़ सकते हैं, क्योंकि एक ही ओर के अंतःकोण है और एक ही ओर के अंतःकोण है। अगर इनको जोड़ेंगे किसी चतुर्भुज में है तो 180 अंश होगा, 180 अंश हमने लिख दिया। और जब अगर ऐसी स्थिति बनती है तो वो दोनों भुजाएं क्या हो जाएंगी, समांतर हो जाएंगी, और ये समांतर हो गया। अतः सिद्ध हुआ कि त्रिभुज ABCD एक समांतर चतुर्भुज है। नीचे लिखिए, ऐसे लिख देंगे ज्यादा इफेक्टिव होगा। अतः सिद्ध हुआ चतुर्भुज ABCD एक समांतर चतुर्भुज अर्थात पैरेललोग्राम है। बात समझ में आई ना? नहीं समझ में आया एक बार फिर से देखिए, दो बार देखिए, बिल्कुल समझ में आएगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। कोशिश करिए, सब कुछ होगा, समझ में आएगा। चलिए नोट कर लीजिए, जल्दी करें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर नोट कर लीजिए वीडियो को टच करके स्क्रीन पर। अगला प्रमेय होगा आपका, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। सिद्ध कीजिए समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। मित्रों हम आपको 8 में से कम से कम 5 प्रमेय प्रूव करवा देंगे और उन्हीं 5 में से एक आध पेपर में आ जाएगा, बाकी सब ना आएगा। अगर ना समझ में आएगा इसको छोड़ भी दोगे, ना ही करोगे तब भी अच्छा खासा नंबर पा सकते हो, ठीक ना। लेकिन कोशिश करना, आ जाएगा। बात समझ रहे हो ना। और एक ट्रिक बता दें, एक टेक्निकल आपको वो क्या बोलते हैं जुगाड़ बता दें कि अगर आपने कोई और सिद्ध करने के लिए मतलब याद कर लिया, रट लिया, आपको नहीं समझ में आ रहा है और परीक्षा में अगर वो नहीं आता दूसरा आ जाता है और आप कोशिश करके उसी तरह का कुछ बना दोगे तो कुछ ना कुछ नंबर मिल जाएगा। मतलब समझ में आया ना। जैसे ये आपको तैयार हो गया है और आपसे पूछ लिया गया कि सिद्ध कीजिए समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण जो है ये बराबर होते हैं, ये तो आप तैयार किए हैं, आ गया कि सम्मुख भुजाएं जो हैं वो क्या होती हैं, समांतर होती हैं। तो उसको कैसे करोगे नहीं पता है तो इसको कर देना, तब भी कुछ ना कुछ नंबर मिल जाएगा। और कभी कभी होता है कि पूरा मिल सकता है, ठीक है, बात समझ रहे हैं ना। तो कुछ ना कुछ करना, हमारा ये मतलब है कि खाली कॉपी मत छोड़ना, ठीक है। हाँ देखिए इसमें क्या करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। मतलब कोण ए जो है वो क्या है, कोण सी के बराबर है। कोण ए कोण सी के बराबर है और कोण बी जो है वो कोण डी के बराबर है। इसको सिद्ध करना है। दिया क्या है, एक समांतर चतुर्भुज दिया है, एक समांतर चतुर्भुज दिया है, यहां पर लिखेंगे दिया है, ठीक है। क्या दिया है, समांतर चतुर्भुज ABCD, समांतर चतुर्भुज ABCD दिया है और ये हमें सिद्ध करना है। देखिए इसको अगर हम ऐसे पहले लिखेंगे दिया है बाद में सिद्ध करना ज़्यादा अच्छा लगता है, फिलहाल आप ऐसे भी कर सकते हो। तो आपको बता दें मित्रों, आपकी ये क्लास जो है पूरा फाइनल आप देखेंगे इसको अभी आज ही की डेट में देखेंगे 6:30 बजे से, ठीक है। अगर शाम को देख रहे हैं तो शाम को इसको आप देखेंगे कितना बजे से, 9:30 बजे से। और कहाँ पर देखेंगे, PVR study group channel पर। कितना भी बज रहा हो अभी हमें नहीं पता कि आप इस क्लास को कितना बजे देख रहे हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी जो आप देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लीजिएगा, ऊपर आई बटन में मिल जाएगी, क्लास ख़त्म होते हुए मिल जाएगी एंड स्क्रीन पर, उससे जा करके आप देख सकते हैं, या फिर यूट्यूब पर आप PVR study group खोज करके देख सकते हैं। इस क्लास को उस पर दिया जाएगा पूरा कंप्लीट, देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, नहीं समझ में आएगा बताइएगा। अगर नहीं मिलती है तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं या फिर आप हमें फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं उसी नंबर पर। चलते हैं फिर, जय हिंद। अगली क्लास के लिए इंतजार करिएगा, 6:30 बजे से आप इस क्लास को देख सकते हैं PVR study group channel पर। इसके पहले जो भी क्लास हो गई है उनको रिवाइज कर लीजिए। अगर कंप्लीट मैथ चाहते हैं तो आप क्लास को ज्वाइन कर लें, अभी भी समय है, ठीक ना। चलते हैं फिर अगली क्लास में, आइए थोड़ी देर बाद।